adhyatm aur jyotish के तमाम दर्शकों का बहुत बहुत अभिनंदन और स्वागत आज के कार्यक्रम में। आज हम दीपावली का जो उत्सव, जो महोत्सव, जो पर्व हमारे बिल्कुल सन्निकट है, उसको लेकर महत्वपूर्ण चर्चा कर रहे हैं। दीपावली पूजन कैसे करना है, महालक्ष्मी पूजन कैसे करना है, अष्ट सिद्धियों का पूजन, कुबेर का पूजन, साथ में ससंकल्प कैसे हम पूजा विधि को करें, गंधाक्षत पुष्प क्या पहले चढ़ाना है, कैसे भोग लगाना है, ये सारी हम इस कार्यक्रम में डिटेल से चर्चा करेंगे। नए दर्शक हैं, पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो निवेदन रहेगा आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी साथ में प्रेस कर लें, क्योंकि ऐसी तमाम प्रमाणिक जानकारियां आपको हमारे इस कार्यक्रम पर मिल सकेंगे। देखिए, यहाँ पर सबसे पहले संकल्प के साथ हम पूजा करेंगे। अष्ट सिद्धियों का ये जो जिनकी कंपनी है, ऑफिस है, वो भी वहां पर कैसे पूजा करेंगे, दीप का पूजन कैसे होगा, ये कंप्लीट हम चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहले हमको एक संकल्प ले लेना, हाथ में जल, अक्षत यानी चावल, कुछ फूल और कुछ दक्षिणा लेकर हमें, दुर्वा हो तो दुर्वा भी आप जरूर रख लें, ठीक है ना। उसमें हमने संकल्प, वैसे संकल्प को बहुत विस्तार से लेकर मैं अलग से चर्चा कर चुका हूं, अगर आप उसमें इंटरेस्टेड है तो आप उसको देख सकते हैं, लेकिन संक्षिप्त में आप संकल्प कैसे लें। भगवान विष्णु का 3 बार उच्चारण करना है, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। हरि अद्य श्री ब्राह्मणोन्हि द्वितीय परार्धे श्री श्वेत बारह कल्पे वैवस्वत मन्वन्तरे अष्टाविंशतितमे युगे कलयुगे कलि प्रथम चरणे जम्बूद्वीपे भौरलोके भरतखंडे भारतवर्षे आर्यवर्त देशांतर्गत ब्रह्म प्रदेश प्रदेशे, जिस प्रदेश में आप रहते हैं वहां का नाम लेना है, वहां का स्थान का नाम लेना है और उस स्थान अपने घर का नाम लेना है। आप ऑफिस में तो ऑफिस का आपको जो है वहां पर मेंशन करना है। और उसके बाद मासानाम उत्तम मासे, तो तुलार के कार्तिक मासे, कार्तिक महीना चल रहा है, कृष्ण पक्ष है तो कृष्ण पक्ष है, ठीक है ना। और अमावस्याम चतुर्दश्याम परत अमावस्याम, क्योंकि उस दिन चतुर्दशी रहेगी दिन तक, उसके बाद अमावस्या लग जाएगी। और अगर आप पहले दिन कर रहे हैं, धनतेरस के दिन कर रहे हैं, तो उस दिन आप त्रयोदशी का उच्चारण करेंगे, ठीक है ना। अमुक वासरे, जो बार होगा, अमुक गोत्र उत्पन्न, अपना गोत्र, फिर अपना नाम, अगर आप उसके बाद जो है अपना नाम लेकर के, और उसके बाद आपको कहना है अहम श्रुति स्मृति प्राणोक्त फल प्राप्ति कामनयः। क्या कहना है? जो मैंने कुछ सुना अच्छा है, जो मैंने किया अच्छा है, उसका मुझे संपूर्ण फल प्राप्त हो। साथ में कुछ ज्ञाताज्ञात, कुछ जानबूझ करके, कुछ अनजाने में जो पाप हुआ है वह मानसिक हो चाहे कर्म से हो, उसका पाप खत्म हो जाए। सकल पाप निवृत्ति पूर्वकम, सभी पाप से निवृत्ति मिले। और स्त्री लक्ष्मी प्राप्त्यर्थम, आपको स्त्री लक्ष्मी प्राप्त हो, महालक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए, महालक्ष्मी प्रीत्यर्थम अहम महालक्ष्मी पूजनं च करिष्ये। और इतना ही नहीं, कुबेर आदि पूजनम, क्योंकि कुबेर का पूजन भी होगा, अहम करिष्ये। इतना कह करके आपको जो संकल्प है वो गणेश जी को अर्पण कर देना है। उसके बाद आपको गणेश जी का पूजन करना है, फिर महालक्ष्मी का पूजन करना है। श्रृंखला क्या रहेगा उसको आप नोट कर लीजिए।
कैसे पूजन करना है? सबसे पहले 4 बार जल से आपको, सबसे पहले तो फूल लेकर के या गंधाक्षत लेकर के आपको प्रणाम करना है उनको और फूल छोड़ने हैं। उसके बाद 4 बार जल छोड़ना है चम्मच से, आचमनी जो भी आपके पास है, पाद्य, अर्घ और आचमन, ठीक है ना, और फिर स्नान। इस तरह से आप जल छोड़ दीजिए। फिर पंचामृत बना रखा है तो पंचामृत से आप स्नान कराइए। अलग अलग आपके पास जो पंचामृत की सामग्री है तो आप उससे स्नान करा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप संपूर्ण जल से स्नान कराएं। श्री सूक्त आपको आता है तो आप श्री सूक्त पढ़ें, कनक धारा श्री सूक्त, इसको लेकर मैं अलग से वीडियो बना चुका हूं, आप उनको देख सकते हैं, पढ़ने का अभ्यास कर सकते हैं। जो पूजा पाठ में इंटरेस्ट रखते हैं उनके लिए बहुत सारी सामग्री हमारे चैनल पर है, आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, पंचामृत के पास थोड़ा तिलक जो है, गंध आपके पास में, उसके जल को घोल करके उससे स्नान करा देना है, गंधोदक स्नान इसको कहते हैं। फिर साफ जल से स्नान करा करके वस्त्र से परोछ करके आप स्थान पर, चाहे श्रीयंत्र है चाहे मूर्ति है, उनको स्थापित कर देना है। उसके बाद वस्त्र आपको पहनाने हैं, ठीक है, नहीं तो मौली आपको चढ़ा देनी है। फिर आपको तिलक करना है, फिर चावल छोड़ने हैं, गंधम समर्पयामि, अक्षतम समर्पयामि, इतना तो आप कह ही सकते हैं। पुष्पम समर्पयामि, यज्ञोपवीत गणेश जी को पहनाना है तो वहां पर गणेश जी को यज्ञोपवीत भी आप पहनाएंगे, ठीक है। उसके बाद फिर आप ये सब दुर्वा उसके बाद चढ़ाएंगे गणेश जी को। और महालक्ष्मी को आप चढ़ा रहे हैं तो गंधाक्षत पुष्प आपको चढ़ा देना है। उसके बाद अबीर गुलाल आपके पास है, सुगंधित द्रव्य है, सेंट है, आपको वो चढ़ा देना है, सुगंधित द्रव्यम समर्पयामि, ठीक है ना। फिर धूप और दीप दिखाना है, धूप दिखाना है, गणेश जी का पूजन हो तो गणेश जी को, महालक्ष्मी का होगा तो महालक्ष्मी को, जिस भी देवता का, क्रम सेम ही रहेगा, ठीक है ना। तो आपको धूपम आघ्रापयामि और दीपम दर्शयामि, इतना कह करके धूप और दीप आपको दिखाना है। नैवेद्यम निवेदयामि, उसके बाद जो भी आपने मिठाइयां आदि ला रखी हैं आपको नैवेद्य चढ़ाना है, फिर फल चढ़ाना है, फिर आप पान, आपने पत्ता ला रखा है तो पान का पत्ता लौंग इलायची के साथ चढ़ाएं, मीठा पान आप चढ़ा सकते हैं, ठीक है ना, ये चढ़ा सकते हैं। कई बार लोगों का प्रश्न आता है कि उस पान का बाद में क्या करें, अरे दूसरे को प्रसाद में दे दे, नहीं है तो खुद ही खा लें, ठीक है ना। तो ये आपको करना है। दक्षिणा हो गया, उसके बाद गणेश जी को विशेष अर्घ्य जरूर चढ़ाना है, उसमें आप सुपारी रख करके, फल रख करके एक अर्घ बनाकर भगवान गणेश जी को चढ़ा लें, ठीक है, इतना हो गया विशेष अर्घ्य। फिर उसके बाद दक्षिणा आदि चढ़ा करके फिर आरती और प्रदक्षिणा नमस्कार कर देना है। ये तो आप एक सामान्य पूजा का एक श्रृंखला हो गया। अब महालक्ष्मी पूजन है तो इसमें विशेष आपको क्या करना है वो थोड़ा सा आप समझ लीजिए। यहाँ पर विशेषकर जब आप महालक्ष्मी का पूजन कर लेंगे तो आपको महालक्ष्मी के अंगों का पूजन करना है। महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती, उसका जो त्रिगुणात्मक स्वरूप है, महालक्ष्मी का जो विशेष स्वरूप है, आपको कुछ चावल रोली से रंग लेने हैं और उसके बाद महालक्ष्मी के अंगों का पूजन करना है। थोड़ा फूल भी उसमें ले लेना है। क्या कहना है आपको, ओम चपलाय नमः, इसको आप देख लीजिए और मैं स्क्रीन पर भी आपको दे रहा हूं, आप इसको पढ़ करके आराम से देखें।
ओम चपलाय नमः पादौ पूजयामि। ओम चंचलाय नमः जानुनीं पूजयामि। ओम कमलाय नमः कटिं पूजयामि। ओम कात्यायन्ये नमः नाभिं पूजयामि। ओम जगन्मात्रे नमः जठरं पूजयामि। बीच बीच में चावल और गंधाक्षत छोड़ते रहेंगे, ठीक है। ओम विश्ववल्लभाय नमः वक्षस्थलं पूजयामि। ओम कमलवासिन्ये नमः हस्तौ पूजयामि। ओम पद्माननाय नमः मुखं पूजयामि। ओम कमलपत्राक्षे नमः नेत्रत्रयं पूजयामि। ओम श्रिये नमः शिरः पूजयामि। ओम महालक्ष्म्यै नमः सर्वांगं पूजयामि। इतना कह करके आपको सभी अंगों का पूजन हम कर रहे हैं, ऐसा स्मरण करके आपको गंध, अक्षत और पुष्प जो है महालक्ष्मी का यंत्र है चाहे मूर्ति है उस पर छोड़ना है। तदुपरांत आपको जो है अष्ट सिद्धियों का पूजन करना है। जो महालक्ष्मी जो अष्ट सिद्धियां हैं उनका पूजन कैसे करना है, आप स्क्रीन पर आ रहा है, आप इसको पढ़ करके देखें। ओम अणिम्ने नमः, ओम महिम्ने नमः, ओम गरिम्ने नमः, ओम लघिम्ने नमः, ओम प्राप्त्ये नमः, ओम प्राकाम्याये नमः, ओम ईशिताय नमः, ओम वशिताय नमः। इसमें दिशाएं भी मेंशन कर रखी हैं, जैसे कि आप इसमें देख पा रहे हैं। इसी हिसाब से आपको उस दिशा में ध्यान करके गंध, अक्ष और पुष्प छोड़ने हैं। ठीक हो गया। अब जो है महालक्ष्मी के जो स्वरूप हैं, 8 लक्ष्मियां हैं, अष्ट लक्ष्मियां जिनको कहा जाता है, उनका पूजन आपको करना है। <clears throat> ओम आद्य लक्ष्मी नमः, ओम विद्यालक्ष्म्यै नमः, ओम सौभाग्यलक्ष्म्यै नमः, ओम अमृतलक्ष्म्यै नमः, ओम कामलक्ष्म्यै नमः, ओम सत्यलक्ष्म्यै नमः, ओम भोगलक्ष्म्यै नमः, ओम योगलक्ष्म्यै नमः। इस प्रकार से आपको अष्टलक्ष्मियों का पूजन करना है। और ये सब करने के बाद आपको महालक्ष्मी के लिए अंतिम में धूप दीप नैवेद्य की जो व्यवस्था है, दक्षिणा है, वो बाद में चढ़ाना है, ये अर्चन पूजन करने के बाद। ठीक हो गया। उसके बाद देहली का पूजन होता है और जो कंपनियां हैं, ऑफिस हैं, उनमें बही खाता आदि का भी पूजन होता है। दवाई का पूजन, जो दवा आज तो होती नहीं है, पेन होता है, तो आज पेन का पूजन होगा। इसमें महालक्ष्मी महाकाली ऐसे स्मरण करके आपको गंधाक्षत पुष्प छोड़ना है, ठीक है ना। जो पेन है, लेखनी है, उसका पूजन करना है। फिर कुबेर का पूजन उसमें होता है ना, उसका आपको पूजन करना है। ओम धनदाय नमः इस प्रकार से कह करके आप उनको गंधाक्षत पुष्प छोड़ लें। फिर जो दीपक बना रखे हैं बहुत सारे, वो आप 21 दीपक, 31 दीपक या जितने भी आप बना सकते हैं उनको अधिक से अधिक बनाएं और उनका पूजन करें। ओम दीपक नाथाय नमः ऐसा कह करके भी आप गंधाक्षत पुष्प छोड़ सकते हैं। और ये संपूर्ण क्रिया करने के बाद आप प्रणाम करके दीपक को मंदिर में, द्वारों में, छतों में, बालकनियां जो हैं उन सब में आप लगा करके और इस उत्सव को बहुत आनंद के साथ मनाएं। ध्यान रखें, दीपक जहां पर रखते हैं वहां आसपास आप देख लें, कोई ऐसी चीज़ ना हो कि आग इधर उधर पकड़े। इन सब चीज़ों का भी ध्यान रखना चाहिए। पटाखे फोड़े तो सुरक्षित तरीके से फोड़ें और इस हर्ष और उल्लास के साथ इस पर्व को मनाएं। आपको बहुत बहुत मंगल शुभकामनाएं। आप दीपावली को लेकर के बहुत छोटे छोटे कुछ उपाय हैं, कुछ विधियां हैं, उनकी जानकारी मैंने आपको दी है, आप उसको जाकर देख सकते हैं। मिलते हैं फिर अगले कार्यक्रम के साथ, तब तक हमें दीजिए इजाजत। धन्यवाद।